दोस्तों नमस्कार। दोस्तों इस वीडियो में हम आंवले के कल प्रयोगों के बारे में बात करने जा रहे हैं। दोस्तों आंवले के गुण अनेक अद्भुत व नवयौवन प्रदान करने वाले माने गए हैं, तभी तो यह अनेक रोगों की विश्व प्रसिद्ध औषधि बूटी है। विद्वानों ऋषि महात्माओं ने इसके अनेक कल प्रयोगों का भी वर्णन किया है, जो कल प्रयोग न केवल रोग दोषों का नाश करते हैं बल्कि बल, शक्ति, सप्त धातुओं को बढ़ाकर शरीर को नवयौवन संपन्न बना देते हैं। वैसे यह कल्प प्रयोग एक साधना तप से कम नहीं है, क्योंकि इनका प्रयोग करने के लिए विद्वानों, ऋषियों, जानकारों का सहयोग व मार्गदर्शन आवश्यक होता है, क्योंकि इसके लिए साधक के खान पान, रहन सहन, व्यवहार आदि सभी की एक विशेष व्यवस्था व प्रक्रिया होती है, अन्यथा सफलता की संभावना नहीं रहती है। तभी तो ऐसी व्यवस्था व्यवहार के बल पर आंवले के सहयोग से बने आंवले च्यवनप्राश का प्रयोग करके ऋषि च्यवन पुनः नवयौवन के स्वामी बन गए थे। कहते हैं कि तभी से यह गुणकारी आंवले च्यवनप्राश के नाम से जाना जाने लगा, जो आज भी अनेक कंपनियां बना रही हैं, लेकिन शायद कल्प जैसी साधना, व्यवहार व तप की कमी के कारण वह प्रभाव दूर दिखता है। यह कल्प प्रयोग किसी विद्वान अनुभवी से जानकर उनके निर्देशन में ही संभव है। तो दोस्तों आंवला अपने गुणों के कारण आज भी आयुर्वेद जगत में विख्यात है। तो दोस्तों जड़ी बूटियों का प्रयोग करें और अपने व अपने परिवार के स्वास्थ्य की रक्षा करें। अगली वीडियो में फिर मिलते हैं एक और अद्भुत जड़ी बूटी के बारे में जानकारी लेकर। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय आयुर्वेद।